तू ही सागे है तू ही किनारा डूंड़ता है तो किसका सहारा डूंड़ता है तो किसका सहारा दोस्ते एक आप इसे कहानी भी कह सकते हैं और एक बहुत दिल्चस्प जानकारी भी कह सकते हैं इसमें एक मेसेज भी है आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा 1994 भारती राश्वपती श्री शंकरदयल शर्मा जी अधिकारे की यातरा पर मसकत का दौरा कर रहे थे और जब एर इंडिया को विमान उमान में उतरा तो तीन दिल्चस्प घटनाय होई एक उमान किंग कभी भी किसी भी देश के गणमानने व्यक्तियों को रिसियू करने के लिए होई अडिय पर नहीं जाते कभी नहीं लेकिन उमान का राजा राश्वपती को रिसियू करने के लिए होई अडिय पर आते दो, जब फ्लाइट उत्री तो राश्पती जहाज की सीडियों से नहीं उत्रे बलकि उमान के राजा राश्पती को उनकी सीट से रिसीव करने के लिए सीडियां चड़ कर जहाज में गए ये भी पहली बार हुआ था जहाज से उतरने के बाद शौफर खड़े रहते हैं ड्राइवर्स जिन्हें हम कहते हैं एक कार थी लेकिन उमान किंग ने चालक को अलग करने के लिए इशारा किया और उमान के राजा ने स्वैम उस कार को चलाया जिसमें राश्पती बैठे थी बाद में जब समवाद दाताओं ने राजा से सवाल किया कि उन्होंने इतने सारे प्रोटोकॉल्स क्यों तोड़े तो किंग ने जवाब दिया कि मैं श्री शर्मा को रिसीव करने के लिए हवाई अड़े पर इसलिए नहीं गया क्योंकि वो भारत के राश्टपती थे बलकि मैंने भारत में अध्यान किया और कई चीज़ें सीखी जब मैं पूने में पढ़ रहा था तब श्री शर्मा मेरे प्रोफेसर थे और यही कारण है कि मैंने ये किया दोस्तों यही शिक्षक होने की सबसे बड़ी शक्ति है शिक्षक होना अपने आप में इसलिए गारव पून माना जाता है तू ही सागर तू ही सागर है तू ही किनारा डूंडता है तू किसका सहारा डूंडता है तू किसका सहारा झालता है तू है तू ही शिक्षक होना झालता है